दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों मार्गदर्शन भारतीय इतिहास रिवीजन के अंतर्गत आज की वीडियो में प्रस्तुत है भारतीय संस्कृति एवं भारत के स्वाधीनता आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के लिए उपयोगी और महत्वपूर्ण हैं। दोस्तों इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य आसान और महत्वपूर्ण तथ्यों का रिवीजन करना है। चूँकि आप जानते हैं कि कई बार रिवाइज न करने के कारण आसान प्रश्न भी कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं और गलत हो जाते हैं, इसलिए इनका रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो आगामी सभी परीक्षाओं के लिए सामान्य अध्ययन और भारतीय इतिहास खंड के लिए महत्वपूर्ण इतिहास के रिवीजन का ये वीडियो। दोस्तों सबसे पहले हम भारतीय संस्कृति की प्रमुख विशेषताओं से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। देखिए यहाँ पर पहला प्रश्न है जो ये है दोस्तों कि मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित भीमबेटका प्रागैतिहासिक शैल चित्रकला का श्रेष्ठ उदाहरण है और भारत में यहीं से चित्रकारी से युक्त सर्वाधिक 700 से अधिक शिलाश्रय प्राप्त हुए हैं। तो एक पूछता है कि प्रागैतिहासिक शैल चित्रकला का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण क्या है, तो ये भीमबेटका की गुफाएं हैं और भीमबेटका की गुफाएं दोस्तों मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित हैं और भारत में यहाँ से चित्रकारी के सर्वाधिक शिलाश्रय प्राप्त हुए हैं। और इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य ये भी है कि दोस्तों यूनेस्को ने भी भीमबेटका शैलचित्रों को विश्व विरासत सूची यानी वर्ल्ड हेरिटेज जो सूची है उसमें शामिल किया है। पशुपति शिव का प्रमाण कहाँ से मिलता है, तो ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक मुहर है जिस पर योगी की आकृति बनी हुई है। उस योगी के दाईं ओर बाघ और हाथी तथा बाईं ओर गैंडा और भैंसा चित्रित किए गए हैं। तो यहाँ से जो प्रश्न आपके लिए बन सकता है वो ये है कि पशुपति शिव का प्रमाण कहाँ से मिलता है, तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक मोहर पर पशुपति शिव का प्रमाण मिलता है और वहाँ से जो मोहर प्राप्त हुई है उस पर योगी की आकृति बनी हुई है। और आप जानते हैं कि इसके दाईं ओर यानी राइट साइड बाघ और हाथी है, बाईं ओर गैंडा और भैंसा। तो ये जो जानवर हैं जिनका चित्रण किया गया है इनको आपको तैयार करना है। इसके अलावा दोस्तों योगी के सिर पर एक त्रिशूल जैसा आभूषण है और इसके तीन मुख हैं। मार्शल महोदय ने इसे रुद्र या शिव से संबंधित किया है। तो देख लीजिएगा दोस्तों, पशुपति शिव या पशुपति महादेव जो हैं उनको मार्शल ने इसे रुद्र और शिव से संबंधित किया है। भारतीय साहित्य की बात करें तो भारतीय साहित्य में वेद जो हैं ये सबसे अधिक प्राचीन ग्रंथ माने जाते हैं। वेदों की संख्या चार है। आप जानते हैं दोस्तों वेदों की संख्या जो है वो चार है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इन चारों वेदों में से कुछ संकलन किया जाता है, जैसे ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद को वेद त्रयी कहा जाता है या त्रयी कहा जाता है।
तो इसमें वेद त्रयी में दोस्तों ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद शामिल हैं, अथर्ववेद इसमें शामिल नहीं है। देखिए, ऋग्वेद में सूक्तों की संख्या 1028 है और दस हज़ार पाँच सौ बावन ऋचाएँ हैं और ऋग्वेद के दो से सात तक के मंडल प्राचीन मंडल माने जाते हैं। और एक प्रश्न बार-बार पूछा जाता है, देखिए गायत्री मंत्र का उल्लेख कहाँ पर है? तो दोस्तों गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद के तृतीय मंडल में आता है। गायत्री मंत्र के रचयिता कौन है आप जानते हैं, लेकिन इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों ऋग्वेद का नौवां मंडल ये पूरी तरह से सोमदेव को समर्पित है और यजुर्वेद जो वेद है ये हमारा गद्य और पद्य दोनों में है। यजुर्वेद की दो शाखाएं हैं, एक कृष्ण यजुर्वेद है जो पद्य और गद्य दोनों में है और शुक्ल यजुर्वेद ये केवल पद्य में लिखित है। दोस्तों शुक्ल यजुर्वेद में जो संहिताएं हैं उनको वाजसनेय भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा, शुक्ल यजुर्वेद की संहिताओं को वाजसनेय भी कहा जाता है। इसके अलावा भारतीय संगीत का जनक दोस्तों सामवेद को कहा जाता है और इसमें कुल 1875 यानी 1875 ऋचाएं हैं। इनमें से 75 जबकि कुछ विद्वानों के अनुसार निन्यानवे को छोड़कर शेष सभी ऋग्वेद में भी उल्लेख हैं, इनका उल्लेख है। दोस्तों सामवेद की प्रमुख शाखाएं कौन सी हैं तो याद रखिएगा कौथुमीय, राणायनीय और जैमिनीय। एक बार फिर से देखिए, सामवेद की जो शाखाएं हैं वो कौथुमीय, राणायनीय और जैमिनी, ये सभी सामवेद की शाखाएं हैं। अथर्ववेद में दोस्तों 20 कांड, 730 सूक्त और 5987 मंत्र हैं। और उपनिषद पर आधारित उपनिषद जो हैं वो दोस्तों देखिए ये दर्शन यानी फिलासफी पर आधारित पुस्तकें हैं और उपनिषद को ही वेदांत भी कहा जाता है। वेदांत की संख्या छः है, याद रखिए, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष, ये छह वेदांत हैं। इनको फिर से हम दोहरा रहे हैं, शिक्षा, कल्प, निरुक्त, व्याकरण, छंद और ज्योतिष, ये छह वेदांत हैं। दोस्तों ऋग्वैदिक समाज की बात करें तो ऋग्वैदिक समाज में सबसे छोटी इकाई परिवार या कुल होता था और ऋग्वैदिक समाज पितृसत्तात्मक होता है। पितृसत्तात्मक समाज का मतलब ये था कि ऋग्वैदिक समाज में पिता जो है परिवार का मुखिया होता था और उसके निर्देश या आदेश का पालन पूरे परिवार को करना होता था। देखिए एक महत्वपूर्ण तथ्य ये है वरुण सूक्त। दोस्तों वरुण सूक्त के शुनःशेप आख्यान से ज्ञात होता था, ज्ञात होता है कि पिता अपनी संतान को बेच सकता था। और देखिए ऋग्वेद का जो दसवां मंडल बहुत ही महत्वपूर्ण है, ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त में सबसे पहले शूद्र शब्द का वर्णन है। शूद्र क्या है? तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चार वर्ण इनका विभाजन किया गया है, वर्ण विभाजन। इसमें शूद्र शब्द का पहले सबसे पहले प्रयोग ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में आता है। और गोत्र शब्द की बात करें तो गोत्र शब्द का उल्लेख सबसे पहले ऋग्वेद में हुआ है। और शतपथ ब्राह्मण दोस्तों, इसमें पत्नी को पति की अर्धांगिनी कहा गया है। नियोग प्रथा, तो दोस्तों नियोग प्रथा प्रचलित थी उस समय, उससे उत्पन्न संतान को क्षेत्रज कहा जाता था और जो कन्याएं जीवन भर कुंवारी रहती थीं उनको अमाजू कहा जाता था। अगर जो आर्य संस्कृति की बात करें तो आर्य सभ्यता मूलतः ग्रामीण संस्कृति थी और अथर्ववेद में परीक्षित को मृत्युलोक का देवता कहा गया है। बृहदारण्यक उपनिषद में याज्ञवल्क्य गार्गी संवाद का उल्लेख है और छांदोग्योपनिषद में केवल तीन आश्रमों का उल्लेख है। देखिए, हम लोग जानते हैं दोस्तों चारों आश्रमों का उल्लेख सबसे पहले जबालोपनिषद में आता है। चार आश्रम ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास हैं। लेकिन यदि ये पूछा जाए कि तीन आश्रम का उल्लेख सबसे पहले कहाँ आता है तो छांदोग्योपनिषद में दोस्तों तीन आश्रमों का उल्लेख है, लेकिन सबसे पहले चारों आश्रमों का उल्लेख जबालोपनिषद में आता है। और पहली बार शतपथ ब्राह्मण में पुनर्जन्म के सिद्धांत का उल्लेख है और गृह सूत्रों के अनुसार सोलह प्रकार के संस्कारों का उल्लेख है। इसमें दोस्तों आठ प्रकार के विवाह का भी उल्लेख है। और एक तथ्य ये है राजसूय यज्ञ के बारे में, तो दोस्तों राजसूय यज्ञ में राजा का अभिषेक सत्रह प्रकार के जल से किया जाता था। एक प्रश्न देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, बार-बार पूछा भी गया है, सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां किस वेद में कहा गया है? तो अथर्ववेद में। दोस्तों यम और नचिकेता का संवाद कठोपनिषद में है और सत्यमेव जयते जो हमारा भारत सरकार का जो नीति वाक्य है ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है। पुरुषार्थ चार हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। दोस्तों इसमें धर्म, अर्थ और काम को त्रिवर्ग कहा जाता है। त्रिवर्ग कहा गया है धर्म, अर्थ और काम को। आइए देखते हैं गौतम बुद्ध से संबंधित कुछ तथ्यों को। गौतम बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। इनके पिता शुद्धोधन जो थे ये शाक्यगढ़ के प्रधान थे और माता माया देवी या महामाया कोलीगढ़ राज्य की कन्या थी। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम या इनका वास्तविक नाम सिद्धार्थ था। और बौद्ध ग्रंथों में गौतम बुद्ध के गृह त्याग को दोस्तों महाभिनिष्क्रमण की संज्ञा दी गई है। छह वर्षों की कठिन साधना के बाद 35 वर्ष की अवस्था में वैशाख पूर्णिमा की रात्रि को पीपल वृक्ष के नीचे गौतम को ज्ञान प्राप्त हुआ था और ज्ञान प्राप्ति के बाद ही गौतम या सिद्धार्थ बुद्ध कहलाए थे।
दोस्तों ऋषिपत्तनम ये क्या है? तो वर्तमान में सारनाथ में वाराणसी में उन्होंने पांच ब्राह्मण सन्यासियों को सबसे पहले उपदेश दिया था और इस प्रथम उपदेश को धर्मचक्र प्रवर्तन कहा गया है। दोस्तों कुशीनारा जो कि मल्लगढ़ राज्य की राजधानी थी, वहां पर चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की अवस्था में उन्होंने शरीर का त्याग किया था और बौद्ध ग्रंथों में इसे महापरिनिर्वाण कहा गया है। देखिए मैत्रेय को दोस्तों बौद्ध परंपरा में भावी बुद्ध भी कहा गया है और बौद्ध साहित्य को त्रिपिटक कहा जाता है। सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक ये त्रिपिटक हैं। दोस्तों जैन धर्म के बारे में देखते हैं तो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव थे और ऋषभदेव के अन्य नामों में ऋषभनाथ और आदिनाथ भी हैं। दोस्तों ऋषभदेव और अरिष्टनेम का उल्लेख ऋग्वेद में भी मिलता है और पार्श्वनाथ जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर हैं। दोस्तों महावीर स्वामी जिनको हम जैन धर्म के प्रवर्तक कहते हैं, इनको जैन धर्म के ये चौबीसवें तीर्थंकर थे। दोस्तों महावीर स्वामी को बारह वर्ष की कठोर तपस्या और साधना के बाद जिम्भ्रिक ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी के तट पर एक साल वृक्ष के नीचे कैवल्य यानी पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति हुई थी और ज्ञान प्राप्ति के बाद वे केवलिन, अरहत, जिन और निर्ग्रंथ कहलाए। तो दोस्तों केवलिन अरहत का मतलब होता है योग्य, जिन का अर्थ होता है विजेता और निर्ग्रंथ का मतलब होता है दोस्तों ये दोस्तों बंधन रहित। केवलिन का मतलब जिनको पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति हो चुकी हो, अरहत का योग्य, जिन का अर्थ विजेता है और निर्ग्रंथ का अर्थ है बंधन रहित। एक महत्वपूर्ण तथ्य है दोस्तों गरुड़ स्तंभ जो कि विदिशा बेसनगर में है। तो विदिशा के गरुड़ स्तंभ से पता चलता है कि तक्षशिला के यवन राजदूत हेलियोडोरस ने भागवत धर्म ग्रहण किया था और इस स्तंभ की स्थापना करवाकर उसकी पूजा की थी। विदिशा के गरुड़ स्तंभ पर उत्कीर्ण लेख में हेलियोडोरस को भागवत और वासुदेव को देव देवस अर्थात देवताओं का देवता कहा गया है। दोस्तों चारों युगों का जो चक्र है उसको क्या कहा जाता है? कृत, त्रेता, द्वापर और कलयुग। तो देखिए सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग ये चार युगों के चक्र का क्रम है। कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। दोस्तों भगवान विष्णु की उपासना करने वाले विष्णु भक्तों को अलवार और शिव की उपासना करने वाले शिव भक्तों को नयनार कहा गया था। पाशुपत संप्रदाय की स्थापना लकुलीस अथवा लकुली नामक ब्रह्मचारी ने की थी और इस संप्रदाय के अनुयायी लकुलीश को शिव का अवतार मानते हैं। इसके अलावा एक कापालिक संप्रदाय है और कापालिक संप्रदाय के जो उपासक हैं ये भैरव को शिव का अवतार मानकर उनकी उपासना करते थे। और देखिए बामन पुराण में दोस्तों शैव संप्रदाय की संख्या चार बताई गई है। ये हैं शैव, पाशुपत, कापालिक और कालामुख।
वाकाटक शासक प्रवर सेन प्रथम ने सबसे पहले चार अश्वमेध यज्ञों का संपादन किया था और सती प्रथा का सबसे पहले अभिलेखी साक्ष्य एरण अभिलेख से प्राप्त हुआ है और ये 510 ईस्वी का उल्लेख है, जिसमें गोपराज नामक सेनापति की स्त्री के सती होने का उल्लेख है। हर्षवर्धन दोस्तों प्रतापी शासक था। हर्षवर्धन के समय प्रति पांचवें वर्ष प्रयाग के संगम क्षेत्र में एक समारोह का आयोजन किया जाता था, जिसे महामोक्ष परिषद कहा गया और वेनसांग छठवें समारोह में उपस्थित था। लिंगराज मंदिर तो दोस्तों ये उड़ीसा के भुवनेश्वर में है और ये नागर शैली में बना हुआ मंदिर है। मोढेरा का सूर्य मंदिर ये गुजरात में स्थित है और इसका निर्माण सोलंकी वंश के राजा भीमदेव प्रथम के द्वारा करवाया गया था। एक प्रश्न आता है, विरूपाक्ष मंदिर ये कहाँ पे है? तो दोस्तों विरूपाक्ष मंदिर कर्नाटक राज्य के हम्पी जिले में है और ये मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। तंजौर के सौ मंदिर को राज राजेश्वर या बृहदेश्वर के नाम से जाना जाता है और इसका निर्माण राजा राज प्रथम के काल में हुआ था। देखिए बाराह मिहिर, दोस्तों बाराह मिहिर गुप्तकालीन खगोल शास्त्री थे। बृहद जातक, पंच सिद्धांतिका और बृहद संहिता बाराह मिहिर द्वारा लिखे गए प्रमुख ग्रंथ हैं। कालिदास, तो दोस्तों कालिदास संस्कृत के विद्वान थे। अभिज्ञान शाकुंतलम, कुमार संभव, ऋतुसंहार, मालविकाग्निमित्रम और विक्रमोर्वशीयम तथा मेघदूत इनके महत्वपूर्ण नाटक हैं। तुलसीदास की प्रमुख रचनाओं में रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली और कृष्ण गीतावली, दोहावली आदि प्रमुख हैं। अश्वघोष की रचनाओं में बुद्धचरित, सौंदरानंद और सारिपुत्र प्रकरण हैं। दोस्तों हर्ष को संस्कृत के तीन नाटक ग्रंथों का रचयिता माना जाता है, प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद। कोणार्क के सूर्य मंदिर को ब्लैक पैगोडा यानी काला पैगोडा भी कहा जाता है। और दोस्तों शंकर देव ने कामरूप असम में वैष्णव धर्म को लोकप्रिय बनाने का कार्य किया था। वल्लभाचार्य ने किस मत का प्रतिष्ठापन किया था? तो दोस्तों वल्लभाचार्य ने पुष्टिमार्ग या शुद्ध अद्वैतवाद का प्रतिपादन किया था। द्वैतवाद के प्रवर्तक की बात करें तो इसके प्रवर्तक माधवाचार्य हैं। गुरु नानक ने सिख धर्म की स्थापना की थी। संत तुकाराम वारकरी संप्रदाय से संबंधित थे और महाप्रभु चैतन्य का जन्म बंगाल के नदिया जिले में एक संभ्रांत ब्राह्मण परिवार में हुआ था। चैतन्य महाप्रभु ने कृष्ण को अपना आराध्य बताया था। आइए देखते हैं सूफी संत परंपरा से संबंधित तथ्यों को। देखिए, शेख फरीदुद्दीन गंज ए सकर चिश्ती सिलसिले के सूफी संत थे, जो बाबा फरीद के नाम से प्रसिद्ध थे। शेख निजामुद्दीन औलिया को महबूब ए इलाही और सुल्तान उल औलिया यानी संतों का राजा कहा जाता है। कादरी शाखा के सर्वप्रथम संस्थापक बगदाद के शेख मोहिउद्दीन कादिर जिलानी थे और इसके अलावा नक्शबंदी सिलसिले की स्थापना चौदहवीं सदी के ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद ने की थी। और सूफी संतों के निवास स्थान को क्या कहा जाता है? खानकाह।
दोस्तों, भारतीय संस्कृति से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों के बाद आइए देखते हैं सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जो कि अठारह सौ सत्तावन से स्वतंत्रता आंदोलन तक चला था, उसके प्रमुख तथ्यों को देखिए। दोस्तों, ईश्वर चंद्र विद्यासागर के अथक प्रयासों से लॉर्ड कैनिंग के समय विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन पारित हुआ था। और भारत में जनगणना की बात करें तो सबसे पहली जनगणना लॉर्ड मेयो के शासनकाल में अठारह सौ बहत्तर में शुरू हुई, लेकिन लॉर्ड रिपन के शासनकाल से नियमित जनगणना अठारह सौ इक्यासी में शुरू की गई और उसके बाद प्रति दसवें वर्ष बाद जो है जनगणना होती रही है। 2011 की जनगणना के बाद 2021 की जनगणना कोविड नाइन्टीन या कोरोना वायरस महामारी के कारण नहीं हो पाई है। इसके अलावा दोस्तों, नील बागान मालिकों के अत्याचारों का जो खुला चित्रण है वो एक नाटक है नील दर्पण, जिसके रचनाकार दीन बंधु मित्र हैं, इनके नाटक में किया गया है। वंदे मातरम के रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी, इन्होंने अपने उपन्यास आनंद मठ में सन्यासी विद्रोह का उल्लेख किया है। और सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने भू राजस्व की अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली प्रारंभ किया। भू राजस्व की अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली को अन्य नाम जैसे इस्तमरारी, जागीरदारी और मालगुजारी तथा बीसवेदारी आदि नामों से जाना जाता है। रैयतवाड़ी व्यवस्था की बात करें तो इसके जन्मदाता टॉमस मुनरो और कैप्टन रीड थे। सबसे पहले इसे तमिलनाडु के बारामहल जिले में लागू किया गया था। बाद में ये व्यवस्था मद्रास, बम्बई के कुछ हिस्से, पूर्वी बंगाल, असम और कुर्ग जो कि आधुनिक कर्नाटक का एक भाग है, वहाँ पर लागू किया गया था। दोस्तों, आर सी मजूमदार, इन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न कहकर न राष्ट्रीय न स्वतंत्रता संग्राम कहा था। तो दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संबंध में तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न तो प्रथम था, न राष्ट्रीय था और न ही स्वतंत्रता संग्राम था, ये आर सी मजूमदार की टिप्पणी है। अगला है नील विद्रोह, ये अठारह सौ उनसठ साठ में हुआ था। सन्यासी विद्रोह सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ में, संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन छप्पन में और पावना विद्रोह दोस्तों अठारह सौ तिहत्तर से छिहत्तर में हुआ था। अगला प्रश्न है, सत्रह सौ इक्यासी में वारेन हेस्टिंग्स ने कलकत्ता में मदरसा की स्थापना की थी। गोपाल कृष्ण गोखले ने 1905 में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी यानी भारत सेवक समाज की स्थापना की थी। बाल गंगाधर तिलक की 1 अगस्त 1920 को मृत्यु हुई थी। उनकी अर्थी को महात्मा गांधी के साथ मौलाना शौकत अली और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू ने उठाया था। मौलाना हसरत मोहानी ने उस समय शोक गीत पढ़ा था।
दोस्तों, एक तिथि है 23 मार्च 1931। ये तिथि भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को इसी दिन फांसी दी गई थी। दोस्तों 1936 का लखनऊ का भारतीय किसान कांग्रेस बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि लखनऊ में 1936 में अखिल भारतीय किसान कांग्रेस की स्थापना हुई थी, जिसको बाद में अखिल भारतीय किसान सभा नाम दिया गया था। और अखिल भारतीय किसान सभा का अध्यक्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती को और महासचिव एन जी रंगा को बनाया गया था। एक और प्रश्न देखिए, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जो कि बीएचयू के नाम से प्रसिद्ध है, इसका शिलान्यास तत्कालीन वायसराय लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा किया गया था। समाचार पत्रों में अगर भारत के पहले समाचार पत्र की बात करें तो ये बंगाल गजट था। और दोस्तों, सन 1828 में राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म सभा के नाम से एक नए समाज की स्थापना की, जिसे बाद में ब्रह्म समाज के नाम से जाना गया था। 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने? ज्योतिबा फूले ने की थी। और आर्य समाज 1875 में इसकी स्थापना दयानंद सरस्वती ने किया था दोस्तों, और उन्होंने वेदों की ओर लौटो का नारा भी दिया था। दोस्तों, स्वामी दयानंद और उनके धार्मिक सुधार प्रयासों के कारण भारत के मार्टिन लूथर किंग की संज्ञा दी जाती है। और देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो एनी बेसेंट थी, जो 1917, ये जो है 1917 का कांग्रेस अधिवेशन कहाँ पर हुआ था, इसको आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि किस अधिवेशन में जो है एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष जॉर्ज यूले थे और महात्मा गांधी ने केवल 1924 में केवल एक बार कांग्रेस के बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, आप जानते हैं, बाल गंगाधर तिलक का कथन है। और देखिए, कांग्रेस के संबंध में लॉर्ड कर्जन की टिप्पणी थी कि कांग्रेस पतन के लिए लड़खड़ा रही है और मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा जब तक मैं भारत में हूँ, कांग्रेस की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग देना चाहता हूँ। अगला है दोस्तों, ब्रिटिश सरकार ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा की थी और 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में एक ऐतिहासिक बैठक में स्वदेशी आंदोलन की विधिवत घोषणा की गई। और जिस बंगाल विभाजन की घोषणा जो है, निर्णय की घोषणा 20 जुलाई 1905 को हुई थी, तो ये 16 अक्टूबर 1905 से बंगाल विभाजन प्रभावी हुआ था। ये समयकाल लॉर्ड कर्जन का था। दोस्तों, मोपला विद्रोह केरल के मालाबार क्षेत्र में 1921 में हुआ था, जो है वर्ष याद रखिएगा, और गदर पार्टी की स्थापना 1913 में हुई थी।
दादा भाई नौरोजी को आमतौर पर भारत के वयोवृद्ध नेता यानी grand old man of India भी कहा जाता है। और देखिए 1907 का सूरत कांग्रेस अधिवेशन बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसी कांग्रेस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नरमपंथ और गरमपंथ गुट में विभाजित हुआ था। मुस्लिम लीग का जो गठन 1906 में हुआ था और कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच प्रसिद्ध लखनऊ समझौते पर हस्ताक्षर कब हुए थे, तो ये दोस्तों 1916 में हुआ था। और अप्रैल 1916 में तिलक ने और सितंबर 1916 में एनी बेसेंट ने अपनी अपनी होम रूल लीग की स्थापना की थी। तिलक के द्वारा जो होम रूल लीग स्थापित किया गया था उसके प्रथम अध्यक्ष जोसेफ बैप्टिस्टा और सचिव एन सी केलकर थे, जबकि एनी बेसेंट द्वारा जो होम रूल लीग स्थापित किया गया था उसके सचिव जॉर्ज अरुंडेल थे। दोस्तों सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता कहा था। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे और भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस यानी इंडियन ट्रेड यूनियन कांग्रेस इसके प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे। इनको पंजाब केसरी भी कहा जाता है। उन्नीस सौ उनतीस का नागपुर का अधिवेशन संपन्न हुआ, जिसमें all India trade union Congress की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी। रौलट एक्ट 1919 में पारित हुआ था और 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ था। दोस्तों असहयोग आंदोलन की तिथि 1 अगस्त 1920 है। 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन प्रारंभ हुआ था, लेकिन 4 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड के कारण महात्मा गांधी ने इसे वापस ले लिया था। दोस्तों चौरी चौरा कांड ये 5 फरवरी नहीं बल्कि अब ऐतिहासिक पुष्टि हो गई है, ये 4 फरवरी को हुआ था। असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद स्वराज पार्टी का गठन 1923 में सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने किया। सी आर दास इसके अध्यक्ष और मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव थे। साइमन कमीशन के अध्यक्ष सर जॉन साइमन थे और साइमन कमीशन का गठन 1927 में हुआ था, जो 1928 में भारत आया था। और आपके लिए एक प्रश्न है कि साइमन कमीशन की नियुक्ति या गठन किस अधिनियम के, जो है, किस अधिनियम के बारे में जांच पड़ताल करना था। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस का ऐतिहासिक लाहौर अधिवेशन हुआ था और दोस्तों लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का लक्ष्य जो है घोषित किया गया था। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को अर्धरात्र में भारतीय राष्ट्र ध्वज को जवाहरलाल नेहरू ने फैलाया, फहराया था। और दोस्तों बेब मिलर एक अमेरिकी पत्रकार थे, तो याद रखिएगा बेब मिलर पत्रकार थे, अमेरिकी थे। इनको गांधी जी ने दांडी मार्च 1930 के समय अपने साबरमती आश्रम में ठहराया था। गांधी इरविन समझौता की तिथि 5 मार्च उन्नीस सौ इकतीस है। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेने वाले जो हैं भारतीय थे। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में शामिल हुए थे और 16 अगस्त 1932 को रैमजे मैकडोनाल्ड ने अपने सांप्रदायिक अधिनिर्णय की घोषणा की, जिसे सांप्रदायिक पंचाट या कम्युनल अवार्ड कहा जाता है। उन्नीस सौ उनतीस का, अ, 1938 का दोस्तों कांग्रेस का हरिपुरा गुजरात अधिवेशन, यहाँ पर सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस में पहली बार निर्विरोध अध्यक्ष बने थे। और उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी संकट के बाद कांग्रेस की अध्यक्षता से उन्होंने त्यागपत्र दे दिया था और फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। भारत छोड़ो आंदोलन जो 1942 का है दोस्तों, इस समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल थे। और व्यक्तिगत सत्याग्रह जो 1940 में शुरू किया गया था, उसमें प्रथम सत्याग्रही विनोबा भावे और दूसरे जवाहरलाल नेहरू थे। दोस्तों महात्मा गांधी का जो भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के दौरान अमेरिकी पत्रकार लुई फिशर जो है ये महात्मा गांधी के जीवनीकार भी हैं, उनके साथ थे। और 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की अंतरिम सरकार आज़ाद हिंद सरकार की घोषणा की थी। दोस्तों 2 सितंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन हुआ था। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन 1947 से 48 उनका कार्यकाल था। और देखिए सी राजगोपालाचारी यानी चक्रवर्ती राजगोपालाचारी 1948 से 1950 के दौरान स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय और अंतिम गवर्नर जनरल थे। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें आपने भारतीय इतिहास रिवीजन के अंतर्गत भारतीय संस्कृति की प्रमुख विशेषताएं और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन या स्वाधीनता आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को इसमें आपने जाना। दोस्तों ये तथ्य, सभी तथ्य बहुत ही आसान हैं, लेकिन जैसा कि हमने पहले कहा था कि इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी तथ्यों का रिवीजन करना है, तो ये केवल रिवीजन के उद्देश्य से बनाया गया है ताकि कम समय में आप अधिक से अधिक प्रश्नों को रिवाइज कर सकें। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।